चले आइए सिवान शहर स्थित डीएवी कॉलेज मोड़ के निकट महाकाल कंप्यूटर्स में नामांकन प्रक्रिया जारी है। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें सात शून्य शून्य उनचास।
जो निवर्तमान विधायक हैं, विकास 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 के नाम पे लोग को ठग रहे हैं। लेकिन कहते हैं यहाँ विकास की नदियाँ बह रही हैं। मुझे तो सड़कों पे नदियाँ बहती दिख रही हैं। विकास की नदियाँ तो नहीं दिख रही हैं, मगर सड़कों पे नदियाँ बहती हुई दिख रही हैं। आपको पता है, मेरा पूरा विधानसभा बाढ़ ग्रसित है। ऐसा कोई गाँव नहीं है, ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जो बाढ़ के चपेट में नहीं है। धान की फसल को तो भूल जाइए, गेहूँ की फसल होगी कि नहीं होगी इसकी भी लोगों की चिंता है। मगर यहाँ का निवर्तमान विधायक दस महीने का कार्यकाल उसका रहा, आज तक उसने ना मीडिया में, ना पेपर में और ना ही विधानसभा में इसका आवाज़ उठाया कि हमारे क्षेत्र की जनता, हमारे क्षेत्र का किसान, हमारा क्षेत्र का गरीब भूखे मरने की कगार पे है और उसे मुआवजा मिलना चाहिए, उसे कोई पैकेज मिलना चाहिए। आप भी पत्रकार हैं, मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, आपकी कभी कभी यहाँ के जनप्रतिनिधि से ऐसी कोई बात हुई है जिसमें उन्होंने बोला है यहाँ के लोगों के लिए राहत पैकेज मांगा हो, बाढ़ के लिए कभी चर्चा किया है? नहीं किया है। जब मैं यही जानना चाहता हूँ कि ऐसे जनप्रतिनिधि का क्या काम कि जिसको यहाँ जनता जिता के भेजती है, उसे शक्ति देती है, उसे अपना जुबान देती है, उसे अपना विश्वास देती है कि उसके बदले, इस जनता के बदले वो सदन में जाके उसकी समस्याओं को बोलेगा। वो वो व्यक्ति जो यहाँ यहाँ से जाता है और यहाँ के जनता को भूल जाता है, उनकी समस्याओं को भूल जाता है, उसको ये चिंता नहीं है कि अगले तीन महीने के बाद जब यहाँ फसल नहीं होगी, यहाँ भुखमरी की समस्या होगी, तो लोग यहाँ खाएंगे क्या और करेंगे क्या? रोजगार का साधन आपको पता ही है कि कितने रोजगार हैं, कितने लोग पलायन करके वापस यहाँ से वापस आए हैं, वो लोग करेंगे क्या? जब ऐसा जनप्रतिनिधि होगा, जब अपनी लोगों की जनता, जो लोग विश्वास से उसको वोट दिए, जो लोग विश्वास से उसको जिता के भेजे, उस उनकी उनकी चिंता उसे नहीं है, ऐसे जनप्रतिनिधि का यहाँ क्या मतलब है?
लेकिन लगातार सोशल मीडिया पे या फिर मीडिया में ये बातें करते हैं कि करोड़ों की लागत से जगह जगह पे सड़कें बनवाई। पूरे विधानसभा में कई कई सौ सड़कों को काउंट करवाते हैं कि उन्होंने बनवाया है।
देखिए, यहाँ की जनता से थोड़ा आप सर्वे कीजिए, सोशल मीडिया का बात मत कीजिए। बहुत सारे जो सौ सड़कें आप बोल रहे हैं, उसमें से पचासों सड़कें ऐसी हैं जिसका सिर्फ सिलपट लगा है, शिलान्यास हुआ है, उस सड़क पे काम नहीं हुआ है, पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर 500 फीट का सड़क है और 50 फीट का आप काम करा के उस पर सिलपट लगा देते हैं तो वो रोड नहीं बनता, वो रोड कहीं जाता नहीं है। 550 फीट के बाद साढ़े चार सौ फीट आपको रगड़ना ही पड़ेगा, उस कीचड़ में ही चलना पड़ेगा। तो 50 फीट से वो 500 फीट नहीं बन रहा है। तो लोगों को बेवकूफ़ ना बनाएं, लोगों के आंख में धूल ना झोंकें। लोगों को पता है कि विकास क्या होता है। यहाँ लोग हर हर जगह 50 फीट, 100 फीट, 150 फीट बना के और अपने लोगों को 2000, 4000, 5000 रुपया कमाने के लिए ठेकेदारी करके पूरे फंड का ऐसा तैसा कर दिया। कम से कम उस फंड का कम से कम एक बड़ा कोई पुल बनाए होते, कम से कम 500 फीट का कोई सड़क बनाई होती, 5 किलोमीटर का कोई ईंटकरण किया होता तो कम से कम एक काम तो कंप्लीट हुआ होता। कौन सा सड़क इनका कंप्लीट है? और सड़क की क्वालिटी आपने देखी है? कभी आप जांच करें, आप पत्रकार हैं, आप समाज का आईना है, समाज का दर्पण है, कभी आप वो भी चेक करें कि छः छः इंच और आठ इंच की ढलाई का पीसीसी करना होता है, कितने इंच ढलाई हुई है। अगर जाँच हो जाए तो बहुत लोगों को एफआईआर हो जाएगा और बहुत लोगों को जेल जाना पड़ेगा।
अब जगह जगह पे कहते हैं कि मैं एनडीए का प्रत्याशी हूँ, भाजपा का प्रत्याशी हूँ, आपके द्वारा कहा जाता है, लेकिन उनका एक बयान आता है कि वो लोग कोई भाजपा में नहीं है, कहाँ भाजपा के जिला अध्यक्ष उनके साथ हैं, चाहे मंडल अध्यक्ष, कोई भी भाजपा का कार्यकर्ता उनके साथ नहीं जुड़ रहा है, वो सिर्फ अपने मुंह से भाजपा के कार्यकर्ता बता रहे हैं, भाजपा के प्रत्याशी बता रहे हैं।
वो सही कह रहे हैं कि भाजपा का जिला अध्यक्ष मेरे साथ नहीं है, वो अच्छी बात है, उसको होना भी नहीं चाहिए। उसके जैसा अक्षम व्यक्ति मैं नहीं चाहता कि मैं लेके वो घूमूं तो लोग मुझे भी उसी की तरह अक्षम समझेंगे। वो सक्षम नहीं है, अक्षम है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि भाजपा और जदयू है कौन? यहाँ एनडीए में जदयू का जो शुरू से जो संभाले हुए व्यक्ति है, जिसने जदयू को सींचा है, जदयू को इस सिवान जिले में उस ऊंचाई तक पहुंचाई है जहां आज जदयू है, अजय सिंह। अजय सिंह पूरा पूर्ण रूप से मेरे साथ हैं, मेरे साथ समर्थन कर रहे हैं। भाजपा जितेंद्र स्वामी, आ, आपको पता हो कि 2014 में जब मेंबरशिप ड्राइव हुआ था, जब मेंबर मेंबर्स बनाने की बात हुई थी, तो जितने मेंबर्स पूरे सिवान जिले में बने थे, जितने, मैं एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूं कि अगर एक लाख मेंबर्स बने थे, जितेंद्र स्वामी ने अकेले पचहत्तर हज़ार मेंबर बनाए थे और पच्चीस हज़ार में पूरा जिला बनाया था। उस तरीके का काम हम लोग करते हैं। हम लोगों ने भाजपा को सींचा है, हम लोगों ने भाजपा को संजोया है, भाजपा को बचाया है, भाजपा की झंडा लेके हम लोग ढोए हैं। ठीक है, ये बात सही है कि भाजपा का सिंबल मेरे पास नहीं है, ये बात सही है कि भाजपा का टिकट मेरे पास नहीं है, मगर मुझे टिकट की ज़रूरत नहीं है, मुझे सर्टिफिकेट की ज़रूरत है। टिकट पार्टी देती है, सर्टिफिकेट मेरी जनता देगी जो यहाँ खड़ी है। सर्टिफिकेट देगी।
लेकिन मीडिया में उनका एक और बयान आया था इसी पे कि वो भाजपा के कहते हैं, लेकिन मैं तो शुरू से भाजपा रहा हूँ, उन्होंने राजद कांग्रेस भी ज्वाइन किया है।
देखिए, अब इन सब चीज़ों पे हम बात करेंगे, बहुत लोग अपने आप को भाजपा ही कहते हैं, जो दिन में भाजपा और रात में राजद रहते हैं, जो जेल गेट पे भी जाके चमचागिरी करते हैं और दरबार में भी जाके सलामी ठोकते हैं। हमारा परिवार का ऐसा इतिहास नहीं रहा है। हम सामने से लड़ते हैं और सामने से बोलते हैं, पीछे से नहीं बोलते हैं। तो इस पर हम लोग ना चर्चा करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मैं बहुत सभ्य व्यक्ति हूँ। अगर मैं बोलने लगूँगा तो बहुत लोगों को मुँह छुपाने की जगह ढूंढनी पड़ेगी।